हाय डियर फ्रेंड, आप सभी के बीच में Surveying मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस लेकर आया हूँ, मतलब Objective Questionas भी बोलते हैं। और मैं टेन क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस। जैसे जैसे मैं चैप्टर कंप्लीट करा रहा हूँ वैसे वैसे मैं आपके लिए ये क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे पहला क्वेश्चन जो बोला है, फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चंस यहाँ पर आप देख सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस मैं लेकर आया हूँ। पहला क्वेश्चन इसमें बोला है कि during chaining along a straight line the leader of the party has four arrow. जो पार्टी का लीडर है, लीडर मतलब जो आ, कराता है, ठीक है, जो मतलब बोल रहा है कि ऐसे करो, ऐसे चैन को लो, वो लीडर होता है। उसके पास फोर एरो है in his hand and while the follower has six, follower के पास सिक्स एरो है। Distance the follower from the starting point, starting point से फॉलोअर जो है, जो अभी अभी फ़िलहाल कंडीशन पे है, जहाँ पे उसके पास छः एरो है, तो कितना मतलब डिस्टेंस होगा, डिस्टेंस की बात किया है। तो यहाँ पे अगर मैं बात बोलूँ, यहाँ पे पहला दिया है फोर चैन, दूसरा दिया है सिक्स चैन, सी ऑप्शन 120 मीटर और डी ऑप्शन 180 मीटर। तो अगर सी और डी ऑप्शन को देख रहे हैं 120 मीटर और 180 मीटर, तो ये 120 180 तो ये पॉसिबल ही नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पर चेन का लेंथ, जो चेन है वो लेंथ बोला ही नहीं है कि वो 20 मीटर चेन यूज कर रहा है कि 30 मीटर यूज कर रहा है। तो इस तरीके से ये तो हम बता ही नहीं सकते, ठीक है। तो ये तो दोनों रॉन्ग हो सकता है। अब ऑप्शन आ जाता है फोर चेन और सिक्स चेन, तो इसमें दोनों में से आंसर राइट कौन सा होगा, मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको समझा भी देता हूँ कि ताकि आपको आइडिया भी मिल जाए। कि जैसे कि मान लीजिए कि ये एक सर्वे लाइन था, ठीक है, पहले टाइम पे ये फॉलोअर यहाँ पर था, ये ए पॉइंट पे था, ठीक है, और सॉरी लीडर यहाँ पे था और फॉलोअर यहाँ पे बी पॉइंट पे था, ठीक है। तो ये पहला उसका एरो हो गया। फिर बाद में बी जो फॉलोअर था ये दूसरे पे आया, ये तीसरे पे आया, ये चौथे पे आया, ये पांचवें पे आया और ये छठवें पे आया, ठीक है। छः है ना फॉलोअर के पास चैन छः है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर उसका लेंथ देखोगे तो ये चैन लेंथ वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये फाइव हो गया, ठीक है, और ये सिक्स हो गया। तो चेन कितने हो गए टोटल सिक्स हो गए, ठीक है। इस तरीके से मेजरमेंट करते जाएगा ना। देखो एरो उसके पास कितने हैं, छः है ना। तो देखो पहले बी पे गया, फिर सी पे, यहाँ पर लिख के ही बता दे, सी पे, पहले बी पे था फॉलोअर, ठीक है। फॉलोअर मतलब देखो ए पे लीडर है और उसको फॉलो करने वाला बी पे चैन को पकड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर मेजरमेंट बी पे एक फॉलोअर था, फिर सी पे आया, फिर डी पे आएगा, कैपिटल में बना देते हैं डी, फिर ये ई पे, फिर एफ पे, फिर जी पे आया, मतलब छः उसके हाथ में मतलब एरो आ गए, ठीक है। तो कितना डिस्टेंस हो रहा है, देखो छः चैन जितना हो रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाता है, सिक्स चैन जितना हो जाता है। Six chain is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को थोड़ा सा हम कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे थोड़ा हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ पे देख सकते हैं question number two. Question number two क्या बोला है, a metallic tape is made of. तो मेटालिक टेप जो जिससे बना होता है वो किससे बना होता है, तो आपको बताया भी था कि जो मेटालिक टेप होता है, ठीक है, वो क्लोथ और वायर से बना होता है, ये याद रखना, ठीक है, क्लोथ और वायर से मिलकर बना होता है। ये जब मैं चैप्टर पढ़ा रहा था तो उसमें भी मैंने आपको बताया है, ठीक है। लीनियर मेजरमेंट आप चैप्टर पढ़ोगे उसमें भी है, या किसी यूनिवर्सिटी में चैन एंड टेप सर्वे होता है, ठीक है, जैसे कि GTU यूनिवर्सिटी देख सकते हो, तो वहाँ पर chain and tape survey chapter का नाम है, थर्ड चैप्टर है Surveying का, उसमें ये क्वेश्चन है, ठीक है, तो उसी वहाँ से आपको पता चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री देख सकते हैं कि for a well condition triangle, well condition अगर ट्रायंगल है तो no angle should be less than, कोई भी एंगल, वेल की बात किया, वेल कंडीशन ट्रायंगल है, ठीक है, तो कोई भी एंगल इतने से कम नहीं होगा, मतलब कितने एंगल से कम नहीं होगा, ठीक है, no angle should be less than, इनमें से उससे कम नहीं होना चाहिए। तो वो अगर मैं यहाँ पे आपको बताऊँ तो वो है आपका थर्टी डिग्री, थर्टी डिग्री से कम नहीं होना चाहिए। अगर वेल कंडीशन ट्रायंगल है तो उसके जो मिनिमम एंगल होगा ना वो थर्टी हो सकता है, उससे कम तो नहीं हो सकता है। ये चीज़ें देख सकते हैं। वेल कंडीशन ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ, अगर दूसरे ट्रायंगल की अगर बात करेंगे वेल कंडीशन ना होगी तो ऐसे भी तो ट्रायंगल बन सकते हैं। ये एंगल आपका थर्टी से कम भी हो सकता है, थर्टी से क्या हो सकता है, कम हो सकता है एंगल, ठीक है, ये एंगल क्या हो सकता है, लेस देन थर्टी डिग्री भी हो सकती है। तो इन ट्रायंगलों की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इस ट्रायंगल की, ऐसे ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ। देखो अगर मान लीजिए मैं ऐसे बना दिया, ये भी ट्रायंगल है ना, ठीक है, तो ये एंगल, ये एंगल बहुत ही कम भी हो सकते हैं। लेकिन वेल कंडीशन ट्रायंगल की अगर बात करें, जब भी ऐसे नाम आ रहा है वेल कंडीशन ट्रायंगल, तो उसमें जो मिनिमम एंगल होगा वो थर्टी डिग्री होगा, उससे कम नहीं होगा। ये चीज़ें ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे question number four, question number four में क्या बोला, the angle of intersection of two plane mirror of an optical square. यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो बोला है, ऑप्टिकल स्क्वायर की बात किया है, ठीक है। ऑप्टिकल स्क्वायर किस लिए यूज किया जाता है, ऑफसेट के लिए यूज किया जाता है, ऑफसेट फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है। और इसके जो दो प्लेन मिरर होते हैं उनके बीच का जो एंगल होता है, ठीक है, उनके बीच का जो इंटरसेक्टिंग जो पॉइंट होती है दोनों मिरर का, ठीक है, उनके बीच का जो एंगल होता है वो होता है आपका 45 डिग्री। ये चीज़ें मैंने जब पढ़ा रहा था तो वहाँ पे आपको बताया भी है कि जो इसके अंदर जो ऑप्टिकल स्क्वायर होता है उसमें दो मिरर होते हैं और दोनों के बीच का जो एंगल होता है, ये इस प्रकार के दो मिरर होते हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं इस प्रकार के दो मिरर होते हैं, इनके बीच का जो एंगल होता है ये 45 डिग्री होता है, ये चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है। वो इसके अंदर सेट होता है, वो ऑप्टिकल स्क्वायर एक ऑफसेट फाइंड आउट करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके अंदर दो प्लेन मिरर लगे रहते हैं और दोनों के बीच का जो एंगल होता है 45 डिग्री रहता है, जिसके कारण हमें एग्जैक्ट 90 डिग्री पर परपेंडिकुलर जो ऑब्जेक्ट है वो सर्वे लाइन से परपेंडिकुलर दिख सके, इसलिए ये एंगल बना रहता है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर फाइव, तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोला है, the allowable length of an offset depend upon the, देखो allowable length of an offset depend upon the, किसके ऊपर डिपेंड होता है, जो अलाउबल लेंथ हम लेते हैं ऑफसेट का वो किसके ऊपर डिपेंड होता है। तो डिपेंड होने की अगर मैं बात करूं तो एक एक क्वेश्चन एक एक पॉइंट को देख सकते हैं। Degree of accuracy required, obviously ये भी राइट है, डिग्री ऑफ एक्यूरेसी उसकी बराबर है इसके लिए भी। Method of setting out the perpendicular and nature of ground, ये भी सही है, ठीक है, ये भी सही है, मतलब मेरे ख्याल से डी ऑप्शन राइट होगा। स्केल ऑफ प्लॉटिंग ये भी, ये भी राइट है, मतलब तीनों राइट है, मतलब आपका डी ऑप्शन राइट होगा। This is the D option आ जाएगा। जब तीनों राइट हैं तो ऑल ऑफ द एबो बोला है तो मतलब D option is the right answer. Next आगे देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है, which of the following angle can be set out with the help of French cross staff. ये भी फ्रेंच क्रॉस स्टाफ भी ऑफसेट के लिए ही होता है। तो यहाँ पे क्या बोला है कि angle can be set out with the help of French cross staff की बात किया है, तो वो या तो 45 होता है या तो 90 होता है, या तो आइदर 45 और 90, ये इधर करेक्ट आंसर है, ठीक है। फ्रेंच क्रॉस स्टाफ होता है। हालांकि ऑलरेडी मैंने जब चेन एंड टेप सर्वे पढ़ा रहा था तो उसमें ऑफसेट फाइंड आउट करने के लिए अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है, तो उसके लिए ये है। क्वेश्चन नंबर सेवन देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन मैं ये समझा के इसलिए बोल रहा हूँ कि ताकि आप लोगों को कॉन्सेप्ट भी पता चलते जाए। हालांकि आप चैप्टर में तो मैं आपको समझाता ही हूँ, लेकिन यहाँ पर भी आपको इसीलिए समझा रहा हूँ कि ताकि आपको आइडिया मिल जाए कि क्या ये क्वेश्चन कह रहा है और उसके मुताबिक आप अपने आप को बेस्ट बना सको। तो देख सकते हैं यहाँ पे which of the following method of offset involves less measurement on the ground. क्या बोला है, मेथड की बात कर रहा है। Following method of the offset involve less measurement on the ground. देखो लेस मेजरमेंट कब आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेस मेजरमेंट की जो बात कर रहे हैं कि जब मैंने आपको बताया था कि सबसे कोई भी अगर ऑफसेट होता है तो सबसे लाइन के सबसे जो आ, कम डिस्टेंस होता है ना, तो वो होता है परपेंडिकुलर ऑफसेट, ठीक है। परपेंडिकुलर ऑफसेट मैं यहाँ पे आपको बता भी देता हूँ थोड़ा कि आपको आइडिया मिल जाए, हालांकि मैंने आपको बताया भी था कि जैसे ये सर्वे लाइन है, ठीक है, ये भी सर्वे लाइन है, और मान लो कि यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, मान लो ट्री है, ये ट्री है, ठीक है, ये ट्री है, ये पॉइंट पे और पी पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पर नाम रख देते हैं, ये पी पॉइंट है। तो ये पी पॉइंट इस सर्वे लाइन का मिनिमम डिस्टेंस जो होता है ना, ये मिनिमम डिस्टेंस एकदम एकदम मिनिमम डिस्टेंस वो परपेंडिकुलर पे ही होगा, परपेंडिकुलर पे होगा, ठीक है, मिनिमम डिस्टेंस। तो ये चीज़ें ध्यान रखेंगे। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा, इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा method of perpendicular offset is the right answer, ठीक है। ये चीज़ें उस जो लेस मेजरमेंट ग्राउंड का जो लेस मेजरमेंट होता है ना, वो परपेंडिकुलर ऑफसेट होता है। बाकी सभी ऑब्लिक वाला, ऑब्लिक कैसे होता है, ऑब्लिक की अगर देखोगे तो जैसे कि मान लीजिए ए से कुछ डिस्टेंस पे ये वाला ले लेते हैं, ये डिस्टेंस मेजरमेंट कर लेते हैं, और कुछ ये डिस्टेंस पे ये मेजरमेंट कर लेते हैं, जिससे कि ये पी पॉइंट को लोकेट कर सकें। ये ऑब्लिक होता है, टाई मेथड होता है, ये सारा कुछ मैंने एक्सप्लेन करके बताया है। एट वाला क्वेश्चन देख सकते हैं, the permissible error in chaining for measurement with chain on rough और हिली ग्राउंड is. ध्यान से समझना कि कितना एरर को हम परमिसिबल कर सकते हैं कहाँ के सर्वे के लिए, कोई रफ है या हिली ग्राउंड है। हिली ग्राउंड मतलब कोई जैसे अनरिलेटेड लैंड है, ठीक है, तो ऐसी जगह पे कितना परमिसिबल एरर कर सकते हैं, ठीक है, वन इन हंड्रेड या वन इन टू फिफ्टी या वन इन फाइव हंड्रेड या वन इन थाउजेंड, ठीक है, इतना मतलब कितना एरर कर सकते हैं, हंड्रेड में एक या टू फिफ्टी में एक या फाइव हंड्रेड में एक या वन थाउजेंड में एक। तो उसका करेक्ट आंसर है टू फिफ्टी में वन। ये चीज़ें थोड़ा ध्यान में रखेंगे, टू फिफ्टी में one. B option is the right answer, B option is the right answer. ये याद रखेंगे कि जब भी हिली एरिया में लिया जाता है तो उसका परमिसिबल जो एरर लेते हैं चैनिंग में वो होता है टू फिफ्टी में वन जितना, ठीक है, अगर टू फिफ्टी मीटर है तो वन मीटर तक एरर चल जाएगा। ये चीज़ें ध्यान में रखेंगे, टू फिफ्टी मीटर है तो ये चीज़ें ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं, Question number nine, the correction for sag is, correction for sag, sagging क्या होता है, हॉगिंग क्या होता है, ये चीज़ें ऑलरेडी आपको पता होनी चाहिए कि अगर सैगिंग हो जाता है, जैसे हम मेजरमेंट करते हैं ना, देखो मेजरमेंट जब भी हम करते हैं तो इस तरीके का, अगर मान लो टेप लेके करते हैं ना, जैसे मान लो ये ए पॉइंट है, ठीक है, और ये आपका बी पॉइंट है, ठीक है, तो मान लो टेप मेजरमेंट करते हो तो कभी-कभी ऐसे हो जाता है, ठीक है, ऐसे आपका टेप जो होता है ना ऐसे हो जाता है, तो ये क्या हो गया, सैगिंग हो गया, इसको सैगिंग बोला जाता है, ठीक है। और आप वायर भी देखो ना, आप इलेक्ट्रिक पोल का वायर भी देखोगे ना तो ये सैगिंग की तरह ही दिखता है। तो यहाँ पे बोला है द करेक्शन फॉर सैगिंग, अभी इसको करेक्ट करना, मतलब ये तो ज़्यादा लेंथ लेगा ना इसके कंपैरिजन में, ये वाले स्ट्रेट लाइन के कंपैरिजन में सैगिंग में ज़्यादा लेंथ ले रहा है, ज़्यादा ले रहा है ना, तो करेक्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अगर करेक्ट करोगे इसको तो क्या करना पड़ेगा, तो हमेशा क्या करना पड़ेगा, उसमें से देखो ये वाला सैगिंग बड़ा हो जा रहा है तो उसमें से ऑलवेज क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट करने पड़ेंगे। तो B option is the right answer. One minute, highlighter on कर देता हूँ मैं। B option is the right answer, ठीक है। ऑलवेज सब्ट्रैक्ट करेंगे, सैगिंग होगा तो सब्ट्रैक्ट करेंगे, हॉगिंग होगा तो भी सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि वो बड़ा लेंथ कवर करेगा तो ऑलवेज सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। ये चीज़ें कॉन्सेप्ट याद रखेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट आसानी से समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन और टेन नंबर का क्वेश्चन, ठीक है, और ऐसे टेन क्वेश्चंस मैं लेकर आऊँगा आपके जो थर्ड सेम के जितने भी सब्जेक्ट हैं, जैसे कि Surveying है, फिर उसके बाद से एस एम वन है, स्ट्रक्चर मैकेनिक्स वन है, हाइड्रोलिक्स है, कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी है, बिल्डिंग मटेरियल है, तो ऐसे रिलेटेड मैं टेन क्वेश्चंस लेकर आऊँगा। जो चैप्टर स्टार्टिंग में चल रहे हैं उसी से रिलेटेड लेकर आऊँगा कि ताकि आपके लिए बेनिफिट भी रहे। और मे बी ऑनलाइन क्लासेस चल रहे हैं तो आपके अगर इंटरनल एग्ज़ाम होंगे तो Objective Questionas भी हो सकते हैं, सब्जेक्टिव भी हो सकते हैं। तो ऑब्जेक्टिव अगर क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं तो किस तरीके से आपको सॉल्यूशन करना है, उसके आंसर टिक करने हैं, तो उसके लिए काफ़ी बेनिफिट रह सकता है। तो टेन नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। टेन टेन क्वेश्चंस मैं प्रोवाइड करते रहूँगा हर सब्जेक्ट का, एक एक दिन में ऐसे प्रोवाइड करूँगा कि ताकि आपके लिए कॉन्सेप्ट भी देते रहूँगा कि ताकि आपको समझ में भी आ सके। देखिए यहाँ पे टेन नंबर का क्वेश्चन देख सकते हैं। Cross staff is an instrument use for, जो क्रॉस स्टाफ जो है वो इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है। देखो स्टाफ की अगर बात करें, क्रॉस स्टाफ, ठीक है, हालांकि मैंने already chain and tape survey पढ़ाया है तो उसमें ऑलरेडी मैं बता के रखा है कि इसका यूज किस पर्पज के लिए करते हैं, ठीक है, किस में करते हैं। क्रॉस स्टाफ की बात करा है, स्टाफ की, ठीक है, तो ये ऑलरेडी तो मैंने तो बता के ही रखा है, लेकिन फिर भी यहाँ पर बता देता हूँ किसके लिए होता है। देखो पहला बोला है मेजरिंग अप्रोक्सीमेट हॉरिजॉन्टल एंगल, नहीं, सेटिंग आउट राइट एंगल के लिए होता है। राइट एंगल मतलब परपेंडिकुलर ऑफसेट फाइंड आउट करने के लिए, ये चीज़ें ऑलरेडी मैं बता के रखा हूँ, ऑफसेट फाइंड आउट करने के लिए होता है, ठीक है। ऑफसेट फाइंड आउट करने के लिए दो मेथड होते हैं, ऑब्लिक मेथड होता है और परपेंडिकुलर मेथड होता है। तो ये परपेंडिकुलर राइट एंगल पे एकदम सेट आउट करने के लिए क्रॉस स्टाफ का यूज किया जाता है। हालांकि मैंने ऑलरेडी पढ़ा के भी रखा है मेरे यूट्यूब चैनल पे ऑलरेडी Surveying के जो उसमें सबसे ज़्यादा वीडियो जो वाला प्लेलिस्ट है उसमें लाइनिंग से मैंने बना के रखा है, उसको आप देखिए, आपको ऑलरेडी अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। तो ऐसे ही देखते रहिए, आगे भी टेन क्वेश्चंस लेके आएंगे, आपके हाइड्रोलिक्स के भी लेकर आएंगे, हाइड्रोलिक्स है, फिर बाद में बिल्डिंग मटेरियल है, ऐसे क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आएंगे कि ताकि आपके लिए बेस्ट हो। देखिए, जो अपने आप को बेहतर अगर बनाता है ना तो कहीं ना कहीं देश को बेहतर बनाता है। जहाँ पर, जहाँ का एजुकेशन सिस्टम, जहाँ पे एजुकेटेड पर्सन रहते हैं ना, वहाँ पर हमेशा डेवलपमेंट की बात करते हैं, और जहाँ पर डेवलपमेंट की बात होगी वहाँ पर देश भी डेवलप्ड होगा। तो इस तरीके से करके और आप आगे भी बढ़ सकते हैं और अपने कॉन्सेप्ट को भी क्लियर कर सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन, पहले तो मैं ऑलरेडी थियरी पढ़ा चुका हूँ, तो ये Objective Questionas लेकर आ रहा हूँ। पहले कॉन्सेप्ट ही क्लियर रहेंगे तब उसके बाद से ये सब पॉइंट समझ में आएंगे। कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं तो ये सब आ, आपको समझ में आने वाले नहीं हैं। तो हालांकि वो सब कॉन्सेप्ट तो मैंने ऑलरेडी बता के रखे हैं, देखते रहिए। और अगर कोई इच्छुक है कि मतलब ऑनलाइन वो पढ़ना चाहता है, ठीक है, देखो गूगल मीट बहुत बेटर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, जिसमें देखो इसी पे मैं आपको पढ़ा सकता हूँ, लिख के भी बता सकता हूँ। ये आपका पैड रहेगा, देखो ये जो आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, इस नोट पैड को यूज करके और आप जब जुड़ेंगे तो आपको ये स्क्रीन पर ऐसे दिखेगा। तो उसके साथ साथ आप, आपके साथ कम्युनिकेशन भी होगा, आपको क्या समझ में आया क्या नहीं समझ में आया, ये कम्युनिकेशंस भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे टू वे कम्युनिकेशन होगा। वहीं अगर आप यूट्यूब पे ऑनलाइन अगर मैं पढ़ाता हूँ, अगर यूट्यूब पे ऑनलाइन पढ़ाता हूँ तो उसके लिए देखो वहाँ पर वन में कम्युनिकेशन हो पाता है। वहाँ पर आप कमेंट करोगे, मैं देखूँगा, उसके बाद आपको जवाब दे सकता हूँ। लेकिन गूगल मीट पे आप अगर चाहते हो कि मैं ऑनलाइन क्लास लेकर आऊँ गूगल मीट पे, तो ज़रूर कमेंट करके बताएं, मैं ज़रूर उसके लिए आपके सब्जेक्ट जो थर्ड सेम में हो चाहे फिफ्थ सेम में हो, सब्जेक्ट का आपको प्रिपेयर करा दूंगा। उसके कुछ मिनिमम चार्ज रख चार्ज रखेंगे जो सबके लिए अच्छा रहेगा और मेरे लिए भी बेटर रहेगा कि ताकि आप लोग, मैं अपना समय भी दूंगा और एक्सप्लेन भी, कॉन्सेप्ट भी क्लियर कराऊंगा और आपको सारा कुछ समझ में भी आ जाएगा। ठीक है, थोड़ा वीडियो का लेंथ ज़्यादा हो रहा है लेकिन आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। तो देखते रहिए और अपने आप को बेस्ट बनाते रहिए। Thank you for watching this video. Next question के लिए कमेंट ज़रूर करें कि कौन से सब्जेक्ट पे आपको चाहिए, वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching this video.